Hello everyone, welcome to our channel lawlust. Myself Ritik, a final year law student from Faculty of Law DU, and today I am going to continue our series of landmark judgment, specifically of CRPC, with the case title Muhammad AJMAL AMIR KASAB V STATE OF MAHARASHTRA. चलिए इस केस के फैक्ट्स को समझते हैं। इस केस में होता क्या कि मोहम्मद अजमल मोहम्मद आमिर कसाब एक पाकिस्तानी नेशनल होते हैं और ना इनके अगेंस्ट में काफ़ी चार्जेस लगे होते हैं, काफ़ी मेजर चार्जेस होते हैं और बा, बाकी भी काफ़ी सारे चार्जेस होते हैं और इनको ना डेथ फाइव डेथ पेनल्टीज इन पे इन पे सुनाई जाती हैं और लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी काफ़ी होते हैं इन पे। और ना ये ना ये ना सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं ये कंटेंड करते हुए कि ना इन्हें इनकी जो ट्रायल है वो एक फेयर तरीके से नहीं हुई और इन्हें जो है एक लीगल प्रैक्टिशनर का इन्हें सपोर्ट नहीं मिला, इन्हें काउंसिल नहीं प्रोवाइड किया गया प्री ट्रायल के स्टेज में और इसीलिए ये कहते हैं कि इनकी ट्रायल जो है वो सही तरीके से नहीं हुई है। और इशू भी इस केस में यही है कि does not providing a lawyer at the at the pre trial stage causes injustice to the accused if he himself refused uh, the request of a lawyer initially. और इस केस में भी ये होता है कि इनिशियली उन्हें लॉयर तो ऑफर होता है पर वो इंडियन लॉयर लेना चाहते ही नहीं है, वो पाकिस्तान लॉयर चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान उन्हें ये एडमिट करने से मना कर देते हैं कि हम ये हमारे सिटीज़न ही नहीं है। और इसीलिए यही मेन चीज़ होती है इनिशियली, जिसमें जो सुप्रीम कोर्ट है वो कुछ ऑब्जर्वेशंस इसमें देती है। चलिए वो पढ़ते हैं एक एक करके। पहले तो इसमें सुप्रीम कोर्ट बोलते हैं कि ना ट्रायल, जब भी ट्रायल शुरू होता है तो ये एक कहीं ना कहीं ड्यूटी है हमारे लीगल सिस्टम की और जो हमारी गवर्नमेंट की कि जो एक्यूज्ड है उसे एक लॉयर प्रोवाइड किया जाए, अगर वो अगर वो, वो खुद से अपना लॉयर जो है वो नहीं रख सकता। और हालांकि अगर इस पर एक्यूज अगर कुछ नहीं भी बोल रहा है ना, तब भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है एक कोर्ट की कि ना उसे एक लॉयर प्रोवाइड किया जाए ट्रायल के स्टेज में, वरना कहीं ना कहीं ये एक जस्टिस के प्रिंसिपल के अगेंस्ट में हो जाएगा ये चीज़। और अनलेस ये चीज़ लॉयर से प्रोवाइड कर, कर, करवाया जाना चाहिए, unless the accused voluntarily makes an informal decision and tells the court in clear and unambiguous words that he does not, uh, does not want an, the assistance of any lawyer and would rather defend himself personally. जब तक वो ये चीज़ अपने क्लियर और अनएम्बिगियस शब्दों में नहीं बताता कि उसे लॉयर नहीं चाहिए और वो अपना केस खुद रिप्रेजेंट करेगा, तब तो उन केसेस में शायद उसे लॉयर नहीं भी मिले तो चलेगा। लेकिन अगर वो इस चीज़ पर साइलेंट है या वो क्लेम करता है लॉयर और उसे फिर भी लॉयर नहीं मिलता, तो वो कहीं ना कहीं जो ट्रायल है उसको ही पूरा विशिएट कर देगा, उसे कैंसिल कर देगा। और इसके साथ जो इसमें जो भी मैजिस्ट्रेट होगा उसके अगेंस्ट में डिसिप्लिनरी एक्शन भी हो सकता है। ये पहला पॉइंट था।
और दूसरा पॉइंट इसमें कोर्ट बोलते हैं कि ना कि ट्रायल के स्टेज में अगर उसे लॉयर नहीं प्रोवाइड किया जा रहा तो वो ट्रायल को ही कहीं ना कहीं विशिएट कर देगा। लेकिन अगर ये चीज़ प्री ट्रायल स्टेज में हो रही है ना तो उसके सेम कॉन्सिक्वेंसेस नहीं होंगे। इन केसेस में जो मैजिस्ट्रेट है उसके अगेंस्ट में डिसिप्लिनरी एक्शन हो सकता है और, और जो है ये ट्रायल को विशिएट नहीं कर देगा अनलेस एंड अनटिल इससे कुछ ग्रेव इनजस्टिस कॉज हो रही है अक्यूज को। और इसके साथ सुप्रीम कोर्ट बोलती है कि प्रेजेंट केस में जो होता है वो ये होता है कि ना जो एपेलेंट है उसे पहले तो लॉयर उसे प्रोवाइड किया जाता है, बट उसकी डिमांड होती है कि उसे पाकिस्तानी, अ, लॉयर चाहिए और वो इंडियन लॉयर लेने से खुद ही मना कर देता है प्री ट्रायल, अ, स्टेज में। और साथ में कोर्ट ये भी बोलते कि और, अ, कि कोर्ट को ऐसा भी नहीं यहाँ पे दिख रहा कि प्री ट्रायल स्टेज में उसे लॉयर नहीं मिलने से उसे कुछ ग्रेव इनजस्टिस कॉज हुई है, इसीलिए जो, जो पहले से लॉयर नहीं मिला था, अ, उसी चीज़ पर कोर्ट, अ, उसका उस चीज़ को ठ-, सही ठहराती है। और जो इसमें अपील, इसमें जो, अ, मोहम्मद अजमल, अ, मोहम्मद आमिर कासब के जो ग्राउंड थे उन्हें कोर्ट, अ, कंसीडरेशन में नहीं लेती है। ये मेन पॉइंट थे इस केस के। और इसी तरह हमारी landmark judgement की सीरीज़ को सपोर्ट करने के लिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं। Thank you.